हेलो फ्रेंज मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूव यो नॉलेज में आप तभी का श्वागत है फ्रेंज आज में सित्रकला की रेजपी लेकर आए हूं इसे हम टीज देवार पे अक्सर बनाया करते हैं यह बहुत सुपाना जाता है तो इस रेजपी को आप भी जुरूर ठ कीजिए यह मिल्क और से बना हुआ चंद्रकला खाने में बहुत ही लगता है तो फ्रेंजी से आप जरूर ट्राय कीजिए और मेरे सेनल को लाइक शब्स्ट्राइब और शेयर जरूर कीजिए तो चलिए हम इसे बनाना शूरू करते हैं चंद्रकला बनाने के लिए सबसे पहले हम दो तयार करेंगे तो यहां पर हमें तीन सोग्राम मैदा लिया है आप मैदा को शान देजिए क्योंकि मैदे में कुछ भी अंतियुरुटी आता है वो निकल जाता है मैदा में हम शूग्राम घी डालेंगे अब तेल डालिए या खी डालिए मेजर पर्टेक्ट होना चाहिए तब ही जाके डो अच्छा तयार होता है तो हम सबसे पहले मैदे को अच्छे से मीशेंगे मैदा के साथ इसे हंखेली से मीशते हुए इसे मिक्स करना है आप देख सकते हैं हमने मैदे को मैद में अच्छे जवीशा है तो यह ऐसा मिक्स होया है और इसकी पहचान है जब हम इसे मुठी से बाढ़े तो यह अच्छे से वैंड हो जाता है इसके बुझिया या चंत्रकला बहुत ही क्रिश्पी होता है तो खश्ट टिफ्स है बॉयन डालने का इसकी मेजर से ही होनी चाहिए दूसरा टिफ्स है हम पानी डालेंगे तो पस चुल्लू मेले के थोड़ा थोड़ा डालेंगे क्योंकि हमें न ज्यादा शॉफ्ट करना है और नहीं ज्यादा हार तो इस एश्टेज पे हमें पानी डालना बहुत ध्यान में रखके करना है जब ही हम पानी डालें थोड़ा थोड़ा डालें ज्यादा डीला हो गया तो भी अपनी संदरकला अच्छा नहीं बनेगा ज्या ज्यादा शौब भी नहीं है और ज्यादा हाड भी नहीं है चलिए हम इसे रेश्ट करने के लिए छोड़के दूसरा एश्टेप सुरू करते हैं यानि कि इसकी फिलिंग तयार करते हैं गैस भी हमें कडाही रखेंगे गैस को आउन कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चमस भी या देल को गडम होने देंगे और इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी रवा दूसरा रवा को हम अच्छी सी गोल्ड़ें ब्राउन होने तक ढूनेगे एक इस टार्टिंग में हम इसे तेज़ फ्लेंपे भूनेंगे और गढम होने के बाद हम इसे स्ट्रो फ्लेंपे ब्राउन होने तक ढूनेगे और उचलाते रहना है तो तले में भीकुल नहीं इसमें से अच्छी सिख फुसूब ही आने लगी है इस इस्टेज पे हम डालेंगे कुछ ड्राइफ्रूट्स तो यहां पे हमने मिक्स ड्राइफ्रूट्स लिया है काजू बदाम किसमिस शभी को हम इसमें डाल देंगे और रवे के साथ तम ही से भी हूनेंगे रवे के साथ में राइफ्रूट्स को मेडियम पेंगे तो मिनट तक फून लिया है आप एक सकते हैं किसना बढ़्याप इस राइफ्रूट्स सुल गया है और इसे पे भी छोड़ने लगा है इस एश्टेज पे हम डालेंगे कोकोनट और यानि कि इसे डेसी कोटेट कोकोनट क अब हम इसमें डालेंगे मिल्क पॉडर तो यहीं हमें बताना था कि आज जब हम संद्रकला बनाएंगे वो मिल्क पॉडर से बनाएंगे बिना फोया था यह अफ़त ही टेस्टी लगता है अब देख सकते हैं मिल्क पॉडर डालने के बाद अपने पीलिंग की कलर कितने यह बोगत ही मज़दार रेस की कियार होता है अब हम इसमें डालेंगे सक्कर तो सक्कर आप अपनी अंदाज में डालिये आपको ज्यादा मीठा पसंद है तो ज्यादा डालिये हमने तो इक्वल पांडिकी में सारे इंडिलिंग डालें हैं जब रवा, गोकोनेट पॉडर, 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 ड्राइव रूश और सब्कर, हमें सभी उडिये इकल लिया है, सभी को हम अजसे से मीक्स करते हुए फ्लेम को गॉफ कर लेगे, तो ये अपनी फिलिंग तयार हो गई, अब सभी हम इस लाइश टेप सुडू करते हैं, तो गैस से हमें एक बड़ा सा बॉल ये हैं और उसमें हम लाज ले हैं सब्कर, तो यहां पे हम अठाई इसोग्राम सब्कर डाल रहे हैं, और इसी बॉल से हम पॉना का टोरी पानी डाल दे रहे हैं, डैस को हम अन करके और एक चाशनी तयार करेंगे, चाशनी को मिचलाते हुए तीक सी-चार मीन तक सकाएंगे चाशनी को हमने तीन मिन तक पका लिया है, अब हम इस एश्टेज पे डालेंगे तीन से चार पूटी हुई इलाची, ये छोटी वाली इलाची है, जिसे हमने दरदरा कोट लिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अपने चाशनी में, इलाची डालने के बाद हम एक मिनट और उबालेंगे, फिर आपको हम चाशनी नी खा दे रहे हैं, इलाची डालने के बाद हमने एक मिनट तक चाशनी को उबाल लिया है, तो ये अपनी चाशनी तयार हो गई है, आप देर सकते हैं, हम चाशनी को गिरा रहे हैं, तो बिक् difféla गाठा गाठा दिख रहा इक हम दो लेंगे अबो खुल चुकी हैं अब आहलो करेंगे शर्णा करेंगे इंतना उसे निदम कीक हम strijis हैं dest записवि क्ला है तरफ मुझ camping तोल लेंगे मैं तो लेंगे हैं 6 तरफ सभी बना लिये हैं पतली होनी चाहिए तो आपको दिखा देगे तो आप देख सकते हैं हमने ना ज्यादा मोटी पूरी बनाई है नहीं ज्यादा पतली एक्वल हमने पूरी तैयार किया है तो ऐसे ही हम दुसरी पूरी भी बेल लेंगे एक लोई लेना है और पूरी ओको ऐसे चकली पे घुमाते हुए बेल लेना है तो हमने यहाँ पे दुसरी पूरी भी बेल ली है अब हम क्या करेंगे पूरी की ऊपर थोड़ा अश टरफिंग रखेंगे तो यहाँ पे हम एक चमच एश टरफिंग रखेंगे ज्यादा नहीं तो अपनी चंद्रकला जो है वह थटने लगती है तो हम एक अंदाज से उसमें श्टरफिंग डालेंगे हम चाड़ो तरफ से ऐसे पानी लगा देंगे पानी लगाने का रिजन है कि अपनी पूरवाली पूरी की परथ हम रखेंगे अच्छे से चीपक जाएगी तो हमें हल मैं बॉD थाया बना थे है तो हमें ये समय के थीप संद्रत्रे ते बढेंगे हम चुट्गे सब्सक्राह ना स्ब्सक्राई पता देड में हैं छ इब और अपने में दे अवह मैं है तो हम सेम खुच्छिया भी है। नहीं स Whole चंद्रकला का होता है। मैं अब ही आपको बता ही देती हूं गुजिया के लिए हमें एक ही पूरी लेना है और पूरी के हमें आधे साइड में श्टफिंग रखना है पूरी को हम ऐसे मोड देंगे चीम पर और ऐसे हाथ की मख़ी से डबा लेंगे अब हम सेम प्रोशेस से इसे भी गूंदेंगे बस जुटकी से प्रेस करना है और ऐसे फोल्ड करना है तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया शेप तयार हो रही है ऐसे हैं गुजिया को मोड लेंगे और इसको चंदरकला का सेफ कैसे देते हैं वह भी आपको दिखा देती हूं तो हम इसे ती रिदिद ऐसे लाके और दोनों को च्राइंड करेंगे आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया यह अपनी निव वाली चंदरकला तयार हुई है तो आपको जैसे पसंद है वैसे बनाईए हम तो चले दोनों तरीके से बनाने तो आप देख सकते हैं हमने अलग- तेल गड़म कर लिये हैं चलिए ग्राइस कितल चलते हैं आप देख सकते हैं अपनी तेल गड़म हो चुकी है आपनी तेल को ज्यादा गर्म नहीं करना है और ज्यादा घंडा भी नहीं रखना है बिल्पुल मेरिया तेल गड़म होना जाहिए अब हम उसमें एक चंदरकला धीरे धीरे छोड़ देगे एक अपनी चंदरकला डाला एक दिजिया डाला और ये दुसरा चंदरकला डाला तो एक बार में इतना आए आप डालिये एक साइब से हमेशे स्लोप लेंग पे दो मिनट तक सिखने देना है फिर हम आपको फ्रीव करके दिखाएंगे आप देख सकते हैं अपनी चंदरकला की कलर कितनी बढ़िया हो गई है एकदम प्रीश्पी और कडारी कलर भी देख लीजिए अब हम इसे जर्टी से ऐसे टेखा करते हुए एक श्ट्रा देख दिरा देंगे और चाजली की तरफ ले चगेंगे अब हमें चाज्टी बनाके रखा था उठटी हो चुकी है इसमें हम चल्ट लगा को पोड़ेंगे और ये इसे चंबच की मदब से इसे अच्छी से दुबा लेंगे अब ही हम इसे एक से दो मिनर तक नुबा हुआ ही छोड़ देंगे तब तक दूसरा बैस हम प्राइब कर लेते हैं तो अपनी तीर गड़न ही है हम धीरे से इसमें एक एक चंड़कला को छोड़ देंगे आप देख सकते हैं अपनी बढ़िया अपनी चंड़कला पुड़ाई हो रही है साइड के हम छोड़े चोड़े चोड़े और सेम प्रोशेश से दो मिनट बार पुलट पुलटके 10-12 मिनट लेंगे अपनी चंड़कला चाचने में अच्छे से पुक्ते है यान हमम इंगाल लेंगे से 15 होड़े गहना की मदद से तेरह करते हुए एक श्ट़कला भी – जिराल देंगे और एक प्लेट में इसे ऐसे निकाल लेंगे गे वुहत ही शंदर ही तेष्नी पयार होता है तो फ्रेंट्स आपने देख लिया चंदर कला बनाना कितना आसान है खाने में तो ये बहुत तेश्टी लगता है तो इस रेजबी को आप भी जुरू ट्राइए कीजी और मेरी से रेजबी को लाइख, सब्सक्राइब और शेयर जुरूर कीजी धन्यवाद